नमस्कार मित्रों, आज हम जानेंगे कि हरियाली तीज पर यदि आप अपनी हर मनोकामना को पूर्ण करना चाहती हैं तो ये पांच आसान से उपाय आपको जरूर करने पड़ेंगे। इससे आपके घर में सौभाग्य, सुखी दाम्पत्य जीवन, धन की वृद्धि सभी होगी। बस आपको ये उपाय इकतीस जुलाई रविवार को करने हैं। आइए जानते हैं कि आखिर हरियाली तीज पर यह उपाय करना कितना ज़्यादा आपके लिए फ़ायदेमंद होता है। हरियाली तीज इकतीस जुलाई रविवार को है। यह व्रत अखंड सौभाग्य, सुखी दाम्पत्य जीवन और पति पत्नी के बीच प्रेम भाव को बढ़ाने के लिए रखा जाता है। कुंवारी कन्या यह व्रत मनचाहे वर की प्राप्ति के लिए रखती है। हरियाली तीज के दिन आप अपनी मनोकामना की पूर्ति के लिए कुछ आसान से उपाय कर सकती हैं। इससे मनचाहा वर, सुखी दाम्पत्य जीवन और वैवाहिक जीवन की समस्याओं का समाधान होता है। आइए जानते हैं अपने लिए मनचाहे जीवन साथी की मनोकामना पूर्ति के लिए हरियाली तीज के दिन माता पार्वती और भगवान शिव की पूजा आप अवश्य करें और कम से कम घर के ग्यारह घर में आप ग्यारह दीपक जलाएं। यदि आप यह उपाय किसी शिव मंदिर में करें तो सबसे ज़्यादा अच्छा माना जाता है। वहाँ नहीं जा सकती तो घर पर ही तीज पूजा के लिए जो चौकी स्थापना की गई है वहाँ पर यह जरूर जरूर करें। दूसरा है, जिन लोगों के दाम्पत्य जीवन में कोई समस्या रहती है, पति पत्नी में झगड़ा रहता है, मेल जोल की कमी रहती है, तो हरियाली तीज के दिन पति और पत्नी साथ में भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा करें। माता पार्वती को लाल फूल और शिव जी को सफ़ेद फूल अर्पित करें। आपकी मनोकामना जल्द ही पूरी होगी। अगला है, यदि आपके वैवाहिक जीवन में कोई समस्या आ रही है, वैवाहिक जीवन की समस्याओं को दूर करने के लिए हरियाली तीज के दिन माता पार्वती को सोलह श्रृंगार की सामग्री अर्पित करें। पति और पत्नी के बीच प्रेम बढ़ेगा, साथ ही समस्याएं भी दूर होंगी। इस दिन आप दूध में केसर मिलाकर शिव पार्वती का अभिषेक करें, इससे भी आपको बेहद जल्द लाभ होगा। अगला है, जिन लोगों के विवाह में किसी कारणवश देरी हो रही है तो वे हरियाली तीज के अवसर पर माता पार्वती को हल्दी की ग्यारह गांठें अर्पित करें। शिव जी को हल्दी ना चढ़ाएं, ध्यान रखें, उनके लिए वर्जित माना गया है। यह हल्दी गांठें सिर्फ पार्वती माता को चढ़ानी है। माता पार्वती की कृपा से आपकी इच्छा पूरी होगी। अगला है, पति और पत्नी के बीच में प्रेम संबंध बना रहे, उसको मजबूत करने के लिए हरियाली तीज के दिन पूजा के समय माता पार्वती को खीर का भोग लगाएं, फिर उन्हें प्रसाद स्वरूप दोनों पति पत्नी को ग्रहण करना चाहिए। ऐसा करने से पति पत्नी के बीच प्रेम बढ़ता है। तो उम्मीद करते हैं कि आज की वीडियो को पसंद आई होगी। आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दें। चैनल पर नया आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबाएं। धन्यवाद।